हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबों का ABC ACADEMY पर। फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में gyan Bindu GS ACADEMY का भारत का भूगोल यानी कि इंडियन ज्योग्राफी को देखने वाले हैं। आप में से जो भी लोग नए हो, आप एक बार इस क्लास में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं आगे उसे सबसे पहले समझिए। चार पाँच मिनट के आसपास आप लोग पहले बने रहिए, अच्छे से समझ लीजिए, फिर नेक्स्ट वाला पार्ट में इन सारी बातों को आपको नहीं बताया जाएगा। देखिए, भारत के भूगोल में टोटल यहाँ पे जैसे आज का जो क्लास है भारत एक सामान्य परिचय है, इस तरह से टोटल सत्रह टॉपिक दिया गया है। आज का टॉपिक नंबर फर्स्ट भारत एक सामान्य परिचय में एमसीक्यूज लगाने वाले हैं। इसके बाद सेकेंड टॉपिक, थर्ड टॉपिक आएगा। आप लोग एमसीक्यूज को सबसे पहले देखिएगा। थोड़ा थोड़ा सा आपको आज के इस क्लास के बारे में जो नोट्स है इसे पढ़ के समझा दिया जा रहा है। अगर आप लोग कहेंगे तो कोशिश की जाएगी कि नेक्स्ट जो इसका क्लास आएगा उसमें आपको इन सब के बारे में अच्छे से पहले डिटेल डिस्कशन जो आप यहाँ पे देख पा रहे हो इसे आपको पहले करवा दिया जाएगा, फिर आप एमसीक्यूज लगा लीजिएगा। आप लोग में से जैसा जो बताना चाहें, कमेंट करना चाहें, कमेंट करके बताइएगा, नहीं तो फिर नेक्स्ट क्लास जो आएगा वो एमसीक्यूज वाला ही आएगा। आइए कुछ कुछ जो फैक्ट है पहले उसे समझ लेते हैं। देखिए, ज्योग्राफी शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? तो ग्रीक विद्वान था, नाम था एरेटोस्थनीज, जिस कारण से उन्हें भूगोल का पिता कहा गया है। सवाल यह बनकर आता है, पूछा जाता है। आइए कुछ आगे देखते हैं। पृथ्वी को मुख्यतः सात महादेश और पांच महासागर में बांटा गया है। महाद्वीप कहिए या फिर महादेश कहिए, एक ही है। देखिए, स्थल खंड के वृहत स्वरूप को महादेश कहते हैं। क्षेत्रफल के आधार पर विश्व का सबसे बड़ा अगर महादेश पूछेगा तो एशिया है, और वहीं सबसे छोटा अगर पूछेगा तो ऑस्ट्रेलिया है। क्षेत्रफल के आधार पर महादेशों का क्रम देखिए, सबसे बड़ा है एशिया, फिर है अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, अंटार्कटिका, यूरोप और सबसे छोटा है ऑस्ट्रेलिया। देखिए, अंटार्कटिका महादेश पर मानव निवास नहीं करता है। इसके अलावे अन्य सभी महादेशों पर मानव जो है वो निवास करता है। सवाल अगर पूछ लिया जाए, बताइए वह कौन सा महादेश है जहां पर कोई भी लोग नहीं रहते हैं, तो वह क्या है? अंटार्कटिका है। देखिए, महासागर को समझिए। जलीय भाग के वृहद स्वरूप को महासागर कहा जाता है। महासागरों की कुल संख्या है पाँच, जिसमें से विश्व का सबसे बड़ा अगर महासागर पूछेगा प्रशांत महासागर है, और सबसे छोटा जब पूछा जाता है तो आपको आर्कटिक बताना होता है। पांच कौन कौन से? प्रशांत, अंटार्क अटलांटिक जो है, फिर है हिंद, फिर है अंटार्कटिक और लास्ट में है आर्कटिक महासागर।
देखिए, भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक के तहत भारत का मात्र दो संवैधानिक नाम है। पहला है इंडिया अर्थात भारत, लेकिन भारत को कई और भी नाम से आप जानते हो, जिसमें कि आपका जम्बूद्वीप, आर्यावर्त, हिंदुस्तान वगैरह आता है। यहाँ पे भारत एक परिचय जिसे आपने पहले भी काफ़ी बार देखा है, दिया गया है, इसे फिलहाल रहने देते हैं। देखिए, संपूर्ण पृथ्वी को कितने अक्षांश और कितने देशांतर रेखा में बांटा गया है? तो 179 अक्षांशीय रेखा और 360 देशांतर रेखा में बांटा गया है। जीरो डिग्री अक्षांश रेखा को विषुवत रेखा या भूमध्य रेखा कहते हैं। यह रेखा पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांटती है। किसमें किसमें? तो उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध में। जीरो डिग्री अगर देशांतर की बात करें तो जीरो डिग्री देशांतर भी पृथ्वी को दो बराबर भाग पूर्वी और पश्चिमी देशांतर में बांटता है। भारत उत्तरी गोलार्ध और पूर्वी देशांतर में स्थित है। विश्व के सभी देश अपने समय का निर्धारण जीरो डिग्री देशांतर रेखा के आधार पर ही करता है। आइए कुछ एक्स्ट्रा और फैक्ट को देखिए जो काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। देखिए, भारत पूर्वी देशांतर में है, इसलिए भारत का मानक समय जीरो डिग्री देशांतर रेखा से आगे है। साढ़े बेरासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा को भारत का मानक समय रेखा माना गया है, क्योंकि साढ़े बेरासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा पर जो समय होता है वही समय पूरे भारतवर्ष का समय माना गया है। सवाल यहाँ पर अभी आप देखेंगे, भारत का मानक समय जीरो डिग्री देशांतर रेखा से कितने देर आगे है या फिर पीछे है, सवाल आपके लिए आगे है तो आपको ध्यान रखना है साढ़े पाँच घंटा आगे है। कर्क रेखा के बारे में आपने बहुत बार पढ़ा है, एक नज़र देखिए। साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा को कर्क रेखा भी कहते हैं। यह भारत के लगभग मध्य से होकर गुजरती है और भारत को दो बराबर भाग, उत्तरी भारत और दक्षिणी भारत में ये बांटती है। कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है, जिसका पश्चिमी से पूर्वी क्रम क्या है इसे समझिए। सबसे अच्छा यहाँ पे एक ट्रिक दिया गया है। ट्रिक क्या है? गरम छाछ पी तृप्ति मिलेगी। छाछ पीने से तृप्ति मिलती है, संतुष्टि मिलती है, बस उसी को ट्रिक मान लीजिए। गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश। छाछ जो दिया हुआ इससे हो गया आपका छत्तीसगढ़ और झारखंड। पी का मतलब हो गया पश्चिम बंगाल, तृप्ति मतलब त्रिपुरा, मिलेगी मतलब मिजोरम। आप इसे याद करिए। कर्क रेखा के उत्तर में स्थित राज्य, सवाल यहाँ पर पूछा जाता है कर्क रेखा के उत्तर में और दक्षिण में। मोस्ट वीवीआई में आप इसे टिक करिए, याद करिए, यहाँ से सवाल पूछा ही जाता है और बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजन भी होता है। कर्क रेखा के उत्तर में है कौन कौन सा, आप यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अच्छा रहेगा। हिमाचल, पंजाब, उत्तराखंड, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, बिहार, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, नागालैंड और मणिपुर। कर्क रेखा के दक्षिण में क्या क्या है? महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और ओडिशा है। आ जाइए नेक्स्ट पॉइंट पर। देखिए इस मैप को भी आगे पढ़ेंगे अच्छे से, ठीक है। देखिए आप यहाँ पे यह भी ध्यान रखिएगा, पंद्रह डिग्री देशांतर पर एक घंटा समय बढ़ता है। पंद्रह डिग्री देशांतर पर एक घंटा समय अगर बढ़ रहा है, आप यहाँ पे चार मिनट को याद रख लीजिएगा, दिया हुआ है ना, प्रत्येक देशांतर चार मिनट समय बढ़ता है, बढ़ाता है। काफ़ी ज़्यादा वीवीआई है, याद जरूर रखिएगा, ठीक है। भारतीय मानक समय जो है रेखा साढ़े बिरासी डिग्री पूर्वी देशांतर को भारतीय मानक सेवा से समय मानक समय रेखा कहते हैं। भारत के पांच राज्य से गुजरती है। ट्रिक दिया हुआ है, मौका से याद रखिए, मौका मौका आपने ऐड जरूर देखा होगा, मौका मध्य प्रदेश, ओडिशा, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़ और आंध्र प्रदेश से होकर गुजरता है। आप अगर इसे भी पढ़ना चाहें अच्छे से आप क्लास को रोक करके खुद से एक नज़र पढ़ लीजिए, अच्छा रहेगा। काफ़ी स्लो स्लो यहाँ पे स्क्रॉल कर दिया जा रहा है। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट, जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं भारत की मुख्य भूमि की समुद्री सीमा की लंबाई इकसठ सौ किलोमीटर है। भारत की स्थलीय सीमा की लंबाई पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर है। भारत बांग्लादेश के साथ सबसे ज़्यादा चार हज़ार छियानवे किलोमीटर की लंबी सीमा रेखा बनाती है। आगे यह सवाल अभी आपको देखने को मिलेगा, उस वक्त सही आंसर अपने मन में आप सोचते चलिएगा और कोशिश करिएगा जितने भी राइट आंसर हो सकते हैं वो आप बताएं, अपने मन में फटाफट सोचें। आप यहाँ पे एक बार ज़रूर पढ़ लीजिए इसे, क्लास को रोकिए, पढ़िए। अगर कहेंगे तो इसका भी क्लास आपको दे दिया जाएगा। टोटल सत्रह टॉपिक था, सत्रह टॉपिक का क्लास आपको मिल जाएगा। प्ले लिस्ट आप लोग आकर चेक कर लीजिएगा। म्यांमार के साथ कौन कौन सा सीमा किसके साथ बनाती है, देखिए म्यांमार यानी कि बर्मा। भारत पांचवी सबसे लंबी सीमा म्यांमार के साथ बनाती है। इसकी लंबाई 1643 किलोमीटर है। इसके साथ चार भारतीय राज्य सीमा बनाता है। कौन कौन सा? अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम। फिर भूटान को आप पढ़िए, अफगानिस्तान को पढ़िए और समझिए अच्छे से। आप स्क्रीनशॉट लेकर रख लें।
देखिए छः डिग्री चैनल यह ग्रेट निकोबार को सुमात्रा से अलग करने का काम करती है। दस डिग्री चैनल अंडमान को निकोबार से, डक्कन पास कहिए या डक्कन चैनल कहिए, यह दक्षिणी अंडमान को लिटिल अंडमान से अलग करता है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह की राजधानी पोर्ट ब्लेयर दक्षिणी अंडमान में ही स्थित है। कोको चैनल है, यह जो है कोको द्वीप को अंडमान से अलग करती है। यहाँ से जो है ना, यह जो आप इतना दूर देख रहे हो ना, आप गारंटी के साथ लिख के रख लीजिए, एक सवाल यहाँ से आपके दरोगा में पूछा जाएगा। इतना को आप स्क्रीनशॉट लीजिए और रख लीजिए। अगर नहीं पूछा जाएगा तो आप लोग बाद में चाहें तो कमेंट करके बोल सकते हैं, बता सकते हैं। यहाँ से सवाल आना फिक्स है और हर बार आता है। आठ डिग्री चैनल मालदीव को मिनिकॉय से, नौ डिग्री मिनिकॉय को लक्षद्वीप से, ग्यारह डिग्री अमिनी द्वीप को कनामोरो द्वीप से अलग करती है। यहाँ भी आप देखिए और स्क्रीनशॉट चाहिए तो लेकर रख लीजिए। चिकन नेक आपने सुना होगा, देख लीजिए चिकन नेक यहीं पे बनता है, खाने वाला नहीं मैप वाला है ना। चलिए ये तो हुई मजाक वाली बात। यहाँ पे आप अच्छे से देख लीजिए। आ जाइए अब एमसीक्यूज़ पर। और एक अच्छाई है आज के इस वाले क्लास में, आप में से जो भी लोग बायोलॉजी का क्लास देखे होंगे आपको पता होगा gyan bindu के किसी भी नोट्स में आंसर शीट नहीं दिया जाता है, बट यहाँ पे आप जो भी क्लास देख रहे हो सब में आपको आंसर शीट दिया जाता है। बायोलॉजी का काफ़ी सारा क्लास आया है, टोटल अट्ठारह उसका टॉपिक है, अट्ठारह टॉपिक आपको प्लेलिस्ट में मिलेगा, आप आकर चेक करिए। आज के डेट में फ़िलहाल थोड़ा कम है, लेकिन सारा क्लास मानिए आपके लिए तैयार है। दो दिन तीन दिन के डिफरेंस पे आपके लिए क्लास अपलोड हो रहा है, क्लास कंटिन्यू आएगा। एक अच्छाई क्या है, इस वाले नोट्स में पीडीएफ में आंसर यहाँ पे दिया गया है, जैसा कि आप देख रहे हो। बताने में काफ़ी इजी रहेगा मेरे लिए आप लोगों को। पहले वाले आंसर का मतलब आपने देखा होगा 170-80 के आसपास एक एक सेट में एमसीक्यूज रहता था, काफ़ी का आंसर पता था, जहाँ भी कंफ्यूजन होता था या नहीं पता था सारे आंसर को सर्च करके या जैसे भी हो आप लोगों को बताया गया है, आपने ज़रूर देखा होगा। लेकिन आज की इस क्लास में थोड़ा सा अच्छाई क्या है, आंसर है, बस आप लोगों को फटाफट देखना है, है ना। कोशिश करिए आंसर के बिना आप लोग अपना राइट आंसर मेरे बताने से पहले टिक करने का। अगर आपको और भी कुछ कहना हो कमेंट करके आप बता सकते हैं। अब आप लोग ध्यान रखें, जो भी लोग बिहार दरोगा की तैयारी कर रहे हैं, आप अगर gyan Bindu, एडुटेरिया, प्लेटफॉर्म, स्पार्क, इन सब का अगर आपको प्रैक्टिस सेट चाहिए, या जो अभी आप क्लास देख रहे हो, नोट्स देख रहे हो, इसके बारे में नहीं कहा जा रहा है। अगर आपको प्रैक्टिस सेट चाहिए, आपको वन हंड्रेड रुपीज़ का पेमेंट करना होता है और उसके बदले में वन हंड्रेड प्रैक्टिस सेट, जिसमें कि क्वेश्चन नंबर वन से लेकर के हंड्रेड तक क्वेश्चंस रहता है, उसका अगर आपको पीडीएफ चाहिए, स्क्रीन पे आपको नंबर शो कर रहा है, इस नंबर को आप नोट करिए, व्हाट्सएप पर मैसेज करिएगा, आपको हंड्रेड रुपीज़ पेमेंट करना है, उसके बदले में आपको हंड्रेड पीडीएफ मिल जाएगा। दरोगा की तैयारी कर रहे हैं, प्लेलिस्ट आइए चेक करिए, हर दिन यहाँ पे दरोगा के लिए क्लास आ रहा है, आगे भी बेस्ट से बेस्ट क्लास आपको दरोगा के लिए यहाँ पे मिलेगा, जब तक कि आपके दरोगा का एग्जाम ना हो जाए। आइए स्टार्ट करते हैं आज के इस क्लास के क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आप लोगों के लिए है, जो भी राइट आंसर हो कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा। सबसे पहला सवाल है, भारत की मुख्य भूमि कितनी डिग्री उत्तरी अक्षांश से आरंभ होती है? वन लिख करके ए बी सी या फिर डी, जो भी राइट आंसर हो कमेंट आपको ज़रूर करना है। नंबर सेकंड को देखिए, कौन सी अक्षांश रेखा भारत को दो बराबर भागों में बांटती है? सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, तेईस डिग्री आपको ध्यान रख लेना है। कौन सी अक्षांश रेखा है जो भारत को दो बराबर भागों में बांटती है? ए बिल्कुल सही जवाब है। नंबर थर्ड है, भारत का क्षेत्रफल कितना है? भारत का क्षेत्रफल ऑप्शन नंबर डी बत्तीस दशमलव आठ लाख वर्ग किलोमीटर है। भारत का क्षेत्रफल बत्तीस दशमलव आठ लाख वर्ग किलोमीटर बताना है। नंबर फोर, इनमें किस राज्य में सूर्योदय पहले होता है? सही जवाब है option number C, Arunachal Pradesh में सबसे पहले क्या होता है? सूर्योदय होता है। अगर पूछेगा इन सब में से किस राज्य में सूर्योदय सबसे पहले, Arunachal Pradesh, option number C आपको बताना है। नंबर फाइव है, मैकमोहन लाइन क्या है? सही जवाब हो जाएगा option number B, McMahon line Bharat और चीन के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा है। मैकमोहन लाइन क्या है? भारत और चीन के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा है। नंबर सिक्स है, भारत का कौन पड़ोसी देश सबसे दक्षिण में स्थित है? सवाल को समझिए, भारत का कौन सा पड़ोसी देश है जो सबसे दक्षिण में है? आप भारत के मैप को पहले याद करिए और फिर आपको जवाब सोचना है। ए राइट आंसर हो जाएगा मालदीव, बिल्कुल सही जवाब है। नंबर सेवन, वह कौन सा स्थान है जिसकी स्थिति तीन समुद्रों के मिलन स्थल पर होता है? सी राइट आंसर कन्याकुमारी। वह कौन सा स्थान है जिसकी स्थिति तीन समुद्रों के मिलन स्थल पर है ना? तो यह हो जाएगा क्या? कन्याकुमारी, सी सही जवाब। भारत विश्व के बताइए कि क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन से स्थान पर आता है? सातवां स्थान पर, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही जवाब है। नंबर नाइन पर आइए, कर्क रेखा किस राज्य से होकर नहीं गुजरती है? सबसे पहले आपको याद रखना होगा कर्क रेखा कहाँ कहाँ से गुजरती है। गुजरात, मध्य प्रदेश, झारखंड, इन तीनों को आप याद करिए। कर्क रेखा इन तीनों राज्यों से होकर गुजरती है। महाराष्ट्र से कर्क रेखा नहीं गुजरती है, यानी कि बी सही जवाब है अपना। भारत के अक्षांशीय विस्तार में लगभग कितनी डिग्री का अंतर है?
सवाल को समझिए, भारत के अक्षांशीय विस्तार में लगभग कितनी डिग्री का अंतर है? सही जवाब हो जाएगा राइट आंसर ये आपका जो बी है हो जाएगा, लगभग 30 डिग्री का अंतर है भारत के अक्षांशीय विस्तार में। नंबर 11 है, भारत के देशांतरीय जो विस्तार है इसमें लगभग कितनी डिग्री का अंतर है? यहाँ पे आपको बताना है ऑप्शन नंबर फिर से बी सही जवाब हो जाएगा 30 डिग्री का। भारत की स्थलीय सीमा रेखा इसकी तटीय सीमा रेखा से लगभग कितनी गुनी अधिक है? सवाल को समझिए, भारत का जो स्थलीय सीमा रेखा है ना, कह रहे हैं इसकी तटीय सीमा रेखा से लगभग कितने गुना जो है ये अधिक है। सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, लगभग 2 गुना अधिक है। इनमें से कौन सा पड़ोसी देश उत्तर प्रदेश को छूता है? नेपाल। ऑप्शन नंबर आपको सी टिक करना है। कौन सा पड़ोसी देश उत्तर प्रदेश को छूता है? तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपको नेपाल ध्यान रखना है। निम्न पड़ोसी देशों में भारत की सबसे लंबी सीमा किस देश के साथ है? Option A right answer Bangladesh के साथ। कह रहे हैं कि निम्न पड़ोसी देशों में से भारत की सबसे लंबी सीमा रेखा किसके साथ है? बांग्लादेश, ए राइट आंसर है। नंबर 15, क्षेत्रफल के आधार पर भारत के किन राज्यों को, भारत के निम्न राज्यों को कह रहे हैं ना, डिसेंडिंग ऑर्डर में क्रमबद्ध तरीके से सजाइए और कूट की सहायता से सही आंसर को टिक करिए। सबसे पहले हो जाएगा क्षेत्रफल के आधार पर तो राजस्थान नंबर फर्स्ट पे है, आप अच्छे से जानते हो। सबसे पहले राजस्थान, इसके बाद आ जाएगा मध्य प्रदेश, फिर आपका आता है महाराष्ट्र और फिर आपका आएगा उत्तर प्रदेश। यानी कि 15 का ऑप्शन बी हो जाएगा सही जवाब। सबसे पहले तीसरा राजस्थान, फिर मध्य प्रदेश, फिर आएगा महाराष्ट्र, फिर आएगा उत्तर प्रदेश। ऑप्शन नंबर आपका बी बिल्कुल सही है, ध्यान रखेंगे। नंबर 16, निम्न में से किस राज्य का समुद्र तट सबसे लंबा है? इन सब में से ऐसा कौन सा राज्य है जिसका कि समुद्र तट जो है सबसे ज़्यादा है? आप अच्छे से जानते होंगे गुजरात यहाँ पे सही जवाब है। निम्न में से भारत का कौन सा राज्य क्षेत्रफल में सबसे छोटा है? गोवा। इन सब में से गोवा क्या है? सबसे छोटा है, ए राइट आंसर है। निम्न देश देशों में से भारत की सबसे छोटी अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा किस देश के साथ लगती है बताएं? म्यांमार के साथ, ऑप्शन डी राइट आंसर है। नंबर 19 बताइए, निम्न कथन पर विचार करिए और नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर का चयन करिए।
चलिए बताइए क्या सही जवाब होगा। आप यहाँ पे अगर टाइम चाहते हो तो आप आराम से क्लास को रोक सकते हैं। देखिए नंबर फर्स्ट में है, भारत के सुदूर दक्षिण बिंदु को इंदिरा पॉइंट कहते हैं। हाँ सही है। रजीरा शंकरी खाड़ी भारत का सुदूर पश्चिमी छोर है, बिल्कुल सही दिख रहा है। भारत का सुदूर उत्तर बिंदु अगर पूछेगा तो इंदिरा कॉल है, हाँ है। नंबर चौथा में कह रहा है कि भारत का सुदूर जो पूर्व का नाम है वो वालांग नगर है, बिल्कुल सही है। यह कथन भी बिल्कुल सही है, इसे भी आपको याद करना पड़ेगा। यानी कि चारों कथन यहाँ पे सही है। 19 का डी राइट आंसर है। नंबर 20, विश्व क्षेत्रफल में भारत का कितने प्रतिशत भाग है? यहाँ पे आपको सही जवाब बताना है, बी राइट आंसर। ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपको बी टिक करना है। बताइए कौन सा कथन यहाँ पर सही नहीं है? क्षेत्रफल में राजस्थान भारत का सबसे बड़ा राज्य है, हाँ है। क्षेत्रफल में मध्य प्रदेश भारत का दूसरा सबसे बड़ा राज्य है, अभी आपने देखा भी था, यह भी सही हो जाएगा। क्षेत्रफल में महाराष्ट्र भारत का तीसरा सबसे बड़ा राज्य है, बिल्कुल सही है। क्षेत्रफल में कर्नाटक भारत का चौथा सबसे बड़ा राज्य है, गलत है। यानी कि 21 का डी बिल्कुल गलत हो जाएगा, यही अपना राइट आंसर है। निम्न में से बताइए किस स्थान पर सूर्य की किरणें कभी भी लंबवत नहीं पड़ती? यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा सूर्य की किरणें कभी भी लंबवत नहीं पड़ती ना। भोपाल में पड़ती है, जबलपुर में पड़ती है, पालनपुर में नहीं करती है, उज्जैन में भी पड़ती है। यानी कि 22 का सी राइट आंसर आपको टिक करना है। बताइए कौन सा ज्वालामुखी सक्रिय है, मतलब एक्टिव ज्वालामुखी के बारे में आपको बताना है, क्या हो जाएगा सही जवाब। आपने काफ़ी बार पढ़ा होगा, बैरन द्वीप ऑप्शन ए ही अपना सही जवाब है। निम्न में से कौन सा स्थान श्रीलंका के सबसे निकट दूरी पर है? ऑप्शन ए धनुषकोडी। आपने इसका भी नाम बहुत बार सुना होगा। निम्न में से कौन सा स्थान श्रीलंका के सबसे निकट दूरी पर स्थित है? तो वो है अपना धनुषकोडी। ए सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाइए नंबर 25 पर। निम्न में से किस स्थान पर संध्या लाली सबसे कम समय के लिए होता है? कहने का मतलब है जब सूर्यास्त होने लगता है उस वक्त आपने लालीपन देखा होगा सूर्य का, सबसे कम समय के लिए कहाँ पर दिखेगा? Madurai. Option D right answer है। 9 डिग्री चैनल जो 9 डिग्री है ना, वो किसको किसको अलग करता है यह बताइए, किसको किसको अलग करते हैं? यहाँ पे आपको बताना है। कावारती द्वीप को मिनिकॉय द्वीप से 9 डिग्री चैनल अलग करती है। ध्यान रखें 9 डिग्री चैनल कावारती द्वीप को मनिकॉय से अलग करती है। नंबर 27, भारत की मुख्य भूमि का विस्तार दक्षिण से उत्तर की ओर किन अक्षांशों के मध्य में है बताएं। यहाँ पे आपको ए राइट आंसर टिक करना है। आठ डिग्री से सैंतीस डिग्री उत्तर आपको बताना है। भारत के मुख्य भूमि का विस्तार दक्षिण से उत्तर की ओर किन अक्षांशों के मध्य में है? ए बिल्कुल सही जवाब है। पश्चिम से लेकर पूर्व तक भारत का विस्तार देशांतरों के बीच में है। ऑप्शन नंबर डी अड़सठ डिग्री से संतानवे डिग्री आपको पूर्व बताना होता है। पश्चिम से लेकर ना पूर्व तक भारत का विस्तार देशांतरों के बीच में पूछेगा तो अड़सठ से लेकर के संतानवे डिग्री आपको बताना है। डी बिल्कुल सही जवाब है। कर्क रेखा किन राज्यों से होकर गुजरती है? गुजरात, राजस्थान, त्रिपुरा और मिजोरम, इन चारों राज्यों से कर्क रेखा गुजरती है। ऑप्शन डी टिक कर देंगे। भारत की स्थलीय सीमा कितने देशों के साथ जुड़ी हुई है? सात आपको टिक करना है। भारत की स्थलीय सीमा कितने देशों के साथ? सात देशों के साथ जुड़ी हुई है। नंबर थर्टी वन, निम्नलिखित में से भारत की सबसे लंबी स्थलीय सीमा किस देश के साथ लगती है? सवाल को समझ गए अगर तो राइट आंसर सोचिए, बताइए क्या होगा। Bangladesh, D right answer. निम्नलिखित में से भारत की सबसे लंबी स्थलीय सीमा किस देश के साथ लगती है? बांग्लादेश के साथ, डी राइट आंसर। निम्नलिखित में से भारत के कौन से राज्य तीन तरफ से अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं से घिरे हुए हैं? राइट आंसर हो जाएगा सिक्किम तो है और त्रिपुरा भी है। निम्नलिखित में से भारत के कौन से राज्य हैं जो तीन तरफ से अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं से घिरे हुए हैं? तो वे हैं सिक्किम और त्रिपुरा। इसके लिए ऑप्शन नंबर आपका तीसरा चौथा सही है, जो कि सी में दिख रहा दिख रहा है। ठीक है, आ जाइए थर्टी थ्री पर। भारत के ऐसे कितने राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश हैं जो कम से कम दो देशों के साथ अपनी सीमा को साझा करते हैं? राज्य हो, केंद्र शासित प्रदेश हो, कोई फर्क नहीं पड़ता है, सबको काउंट करके बताना है ना। ऑप्शन सी हो जाएगा सात। भारत का कौन सा द्वीप प्रवाल द्वीप है? प्रवाल द्वीप है ऑप्शन नंबर ए लक्षद्वीप आपको बता देना है। कौन सा द्वीप प्रवाल द्वीप है? तो वह है Lakshadweep, A right answer. Number thirty five, Bharat का अपने पड़ोसी देशों के मध्य में अंतर्राष्ट् अंतर्राष्ट्रीय जो सीमा है उसका आरोही क्रम आप बताएं। थर्टी फाइव का सही जवाब हो जाएगा, आपको बी टिक करना है। नेपाल, पाकिस्तान, चीन और फिर सबसे ज़्यादा बांग्लादेश के साथ भारत का सीमा आपको पता है कि लगता है। निम्नलिखित में से कौन सा शहर दिल्ली के सबसे समीप के देशांतर पर स्थित है? बहुत बार यह सवाल पूछा जा चुका है। ए राइट आंसर याद करिए, बेंगलुरु। कौन सा शहर दिल्ली के समीप, दिल्ली के सबसे समीप के देशांतर पर है? वह है बेंगलुरु। यदि आप कोहिमा से कोट्टयम की यात्रा सड़क मार्ग से करते हैं तो आपको मूल स्थान से गंतव्य स्थान यानी कि जहां आपको जाना है वहां पर स्थान को कह रहे हैं कि मिलाकर भारत के अंदर कम से कम कितने राज्यों में से होकर गुजरना पड़ेगा, यह आपको सोचना पड़ेगा। आपको भारत के मैप को माइंड में याद रखना पड़ेगा। यहाँ पे आपको बी टिक करना होगा सात। भारत में तटीय राज्यों की संख्या बताएं, नौ है। भारत में तटीय राज्यों की संख्या कितनी है? नौ। Option number D right answer. Bharat के निम्नलिखित राज्यों को उनके भौगोलिक क्षेत्र के घटते क्रम में व्यवस्थित करें। थर्टी नाइन का राइट आंसर क्या होगा? कह रहा है भौगोलिक क्षेत्र के एरिया के हिसाब से। यहाँ पे देखिए सी ऑप्शन सही दिख रहा है क्योंकि राजस्थान हो जाएगा सबसे पहले, फिर आएगा महाराष्ट्र, फिर कर्नाटक और अंत में तमिलनाडु। ठीक है, भारत तथा पाकिस्तान के मध्य सीमा रेखा एक उदाहरण है किस चीज का? अध्यारोपित सीमा का है। भारत और पाकिस्तान मतलब अध्यारोपित सीमा रेखा का यह उदाहरण है, ध्यान रखें, ये सही जवाब है। निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा राज्य बांग्लादेश से अपनी सीमा नहीं बनाता है? देखिए असम बनाता है, मेघालय भी बनाता है, मिजोरम भी बनाता है, नागालैंड को छोड़ के। निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा राज्य बांग्लादेश से अंतर्राष्ट्रीय जो बांग्लादेश से जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है ये नहीं बनाता है? तो वह है नागालैंड। असम, मेघालय, त्रिप असम, मेघालय और मिजोरम आपको याद रखना है, बांग्लादेश से सीमा साझा करती है ये सारे राज्य। भारत के किस प्रदेश की सीमाएं तीन देशों क्रमशः नेपाल, भूटान और चीन से मिलती है? Sikkim right answer D. Bharat के किस प्रदेश की सीमाएं तीन देशों क्रमशः नेपाल, भूटान और चीन से मिलती है? तो वह है सिक्किम, यानी कि 42 का डी राइट आंसर है। भारतीय मानक समय का याम्योत्तर नहीं गुजरता है कहाँ से? सी राइट आंसर महाराष्ट्र से नहीं गुजरता है। आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश से याम्योत्तर रेखा जो है ना ये गुजरती है। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में नहीं सम्मिलित है क्या? पंजाब का भाग, बी राइट आंसर। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र की सीमा में कौन सा ऐसा है? तो देखिए उत्तर प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा है, पंजाब का भाग नहीं सम्मिलित है, ध्यान रखें। कौन सा राज्य उत्तर पूर्वी राज्यों की सात बहनों का भाग नहीं है? नहीं है पर आपको ध्यान रख लेना है। 45 का बी राइट आंसर हो जाएगा पश्चिम बंगाल। कौन सा राज्य उत्तर पूर्वी राज्यों की सात बहनों का भाग नहीं है? पश्चिम बंगाल नहीं है, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश और त्रिपुरा है। भारत के किस राज्य का समुद्री तट सबसे अधिक लंबा है?
समुद्री तट अगर पूछेगा गुजरात का, सी सही जवाब है। निम्न में से किस राज्य की सीमा बांग्लादेश से नहीं मिलती है? मेघालय का मिलती है, त्रिपुरा भी है, मिजोरम भी है, लेकिन मणिपुर का जो सीमा है ना ये बांग्लादेश से नहीं मिलती है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 48 है, पुदुचेरी का क्षेत्र विभाजित पाया जाता है। पुदुचेरी का क्षेत्र जो है ना तमिलनाडु, केरल और आंध्र प्रदेश राज्य में विभाजित क्षेत्र के एरिया में आता है पुदुचेरी, यानी कि ऑप्शन नंबर सी सही जवाब है। निम्नलिखित कथन पर विचार करें और कौन सा कथन सही है बताएं। देखिए नंबर फर्स्ट, असम भूटान तथा बांग्लादेश की सीमाओं से लगा हुआ है, हाँ है। पश्चिम बंगाल भूटान ने तथा नेपाल की सीमाओं से लगा हुआ है, हाँ है। मिजोरम बांग्लादेश तथा म्यांमार की सीमा से लगा हुआ है, यह भी बिल्कुल सही है। तीनों कथन सही है, ऑप्शन आपको ए टिक करना है। निम्नलिखित कथनों में से कौन से भारत के बारे में सही है? सही उत्तर के चयन हेतु यहाँ जो ऑप्शन इस तरह से दिया हुआ है आपको टिक करके बताना है भारत के बारे में क्या-क्या सही है। देखिए भारत विश्व का पांचवां गलत है क्योंकि सातवां अभी आपने देखा। सेकेंड है यानी कि फर्स्ट गलत हो गया। यह स्थल मंडल के कुल क्षेत्रफल का लगभग 2.4% भाग अधिकृत किए हुए मतलब घेरे हुए, हाँ यह सही है। समूचा भारत उष्ण कटिबंध में स्थित है, जी नहीं। साढ़े बिरासी डिग्री को ध्यान रखें, बिरासी डिग्री जो पूर्वी देशांतर है इसका उपयोग भारतीय मानक समय को निर्धारित करने के लिए किया जाता है, बिल्कुल किया जाता है। दूसरा और चौथा कथन सही है, ऑप्शन डी को टिक करिएगा। निम्नलिखित राज्यों में से उत्तर प्रदेश के सीमावर्ती हैं, ऑप्शन नंबर आपको राजस्थान, छत्तीसगढ़ और झारखंड टिक करना है। निम्नलिखित राज्यों में से उत्तर प्रदेश के सीमावर्ती में से राजस्थान, झारखंड और छत्तीसगढ़ आता है, ऑप्शन बी सही जवाब है। भारत का सुदूरस्थ जो सुदूरस्थ जो दक्षिणी बिंदु है वह कौन सा है? इंदिरा पॉइंट, सी टिक करेंगे। असम कुल मिलाकर कितने राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेशों से घिरा हुआ है? ऑप्शन नंबर बी टिक करेंगे, सात। नेपाल के पड़ोसी भारतीय राज्यों का सही युग्म कौन सा है? ऑप्शन सिक्किम बिहार आपको टिक करना होगा। भारतवर्ष में लगभग कितने गांव हैं? लगभग में पूछा अप्रॉक्स, तो यहाँ पे कोई भी ऑप्शन नहीं दिख रहा है, ऑप्शन नंबर आपको यहाँ पे डी टिक करना होगा। भारत के लिए निम्नलिखित कथनों में से कौन सा असत्य है कथन? भारत विश्व का सातवां बड़ा देश है, बिल्कुल सही है। भारत जनसंख्या की दृष्टि से विश्व का दूसरा राष्ट्र है। दूसरा राष्ट्र तो अब आप इसे नहीं कहेंगे क्योंकि आपको फर्स्ट कहना पड़ेगा जनसंख्या के मामले में, है ना। इसकी भूमि सीमा का विस्तार लगभग 15,200 किलोमीटर, हाँ यह सही है। जो सूर्योदय है सबसे पहले कह रहा है क्या मिजोरम में होता है? जी नहीं, मिजोरम में तो नहीं होता है। यानी कि आपको ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी टिक करना होगा और जो ऑप्शन नंबर बी है इसमें आप खुद से संशोधित कर लें और आपको ये ध्यान भी रख लेना है। सिक्किम से गुजरने वाला अक्षांश निम्नलिखित में से किस एक से भी होकर गुजरता है? ए राइट आंसर राजस्थान से सही जवाब है। निम्नांकित नगरों में कौन कर्क रेखा के निकटतम दूरी पर स्थित है? ये हो जाएगा गुजरात का गांधीनगर, बी बिल्कुल सही जवाब है। निम्न नगरों में से कौन सा कर्क रेखा के निकट में है? बी राइट आंसर कोलकाता आपको बताना है, कोलकाता सही जवाब है। निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राज्य कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है? सवाल को समझिए और राइट आंसर सोचिए। कौन सा भारतीय राज्य है जो कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है? बी हो जाएगा राइट आंसर मणिपुर। निम्नलिखित में से कौन सा शहर कर्क रेखा से सबसे निकटस्थ है? इन सब में से आपको ए टिक करना होगा जबलपुर। निम्नलिखित भारत की नदियों में कौन कर्क रेखा को दो बार पार करती है? ए राइट आंसर माही नदी आपको टिक करना है। जब भारतीय मानक समय के याम्योत्तर पर अर्धरात्रि है, एक स्थान पर सुबह का छः बज रहा है, उस स्थान की अवस्थिति जिस याम्योत्तर पर है वह कहाँ पर स्थित है बताएं। वह हो जाएगा 172 डिग्री पर पूर्व में, ध्यान रखें। गुजरात के सबसे पश्चिमी गांव, सबसे जो गुजरात का जो सबसे पश्चिम में पड़ता है गांव, और अरुणाचल प्रदेश का जो सबसे पूर्वी छोर पर स्थित है, यह आपका जो वालांग है, इसके समय में कितने घंटे का अंतराल होता है? दो घंटे का होता है एवरेज, आपको ध्यान रखना है, बी राइट आंसर है। यदि मानक समय, भारत का कह रहा है, यदि भारतीय मानक समय के अनुसार पूर्वाह्न के 10 बजे हैं तो 92 डिग्री पूर्वी देशांतर पर शिलोंग का स्थानीय समय क्या होगा?
यहाँ पे आपको ऑप्शन नंबर बी टिक करना होगा, दस बज के अड़तीस मिनट का पूर्वाह्न होगा। यदि भारतीय मानक समय याम्योत्तर पर मध्याह्न है, मध्याह्न है तो 120 डिग्री पूर्वी देशांतर पर स्थानीय समय क्या होगा? ऑप्शन आपको यहाँ पे बी टिक करना होगा, दो बज के तीस मिनट होगा दोपहर का। आप में से जो भी लोग इसको निकालना नहीं जानते हैं, बहुत जल्द आपको इसके बारे में अच्छे से बता दिया जाएगा। भारतीय मानक समय की याम्योत्तर नहीं गुजरती है कहाँ से? तो यहाँ पे आपको 67 में टिक करना होगा ऑप्शन नंबर सी, कहाँ से? महाराष्ट्र से नहीं गुजरती है। भारतीय मानक समय की देशांतर रेखा किस नगर से होकर गुजरेगी? इन सब में से गुजरती है Allahabad, option number D right answer है। निम्नलिखित देशांतरों में से कौन सा भारत की प्रमाणिक मध्याह्न रेखा कहलाती है? यहाँ पे आपको ऑप्शन नंबर डी टिक करना होगा, बिरासी डिग्री पूर्व, ध्यान रखेंगे। प्रमाणिक मध्याह्न रेखा ये आपका हो जाता है। भारतीय मानक समय निम्नलिखित स्थानों में से किसके किसके कह रहे समीप से लिया जाता है? सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, इलाहाबाद के नैनी से। भारतीय मानक समय निम्नलिखित स्थानों में से किसे किसके कह रहे समीप से लिया जाता है? तो इलाहाबाद के नैनी से लिया जाता है। भारतीय मानक समय एवं ग्रीनविच माध्य समय में अंतर पाया जाता है कितने देर का? काफ़ी इजी क्वेश्चन है। चलिए इसका आप लोगों में से काफ़ी लोगों से, मतलब आप में से काफ़ी लोग ऐसे होंगे जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का आंसर अगर नहीं जानते होंगे, इसका 71 का बताइए। नेक्स्ट वाले क्लास में इसका भी जवाब आपको ज़रूर बता दिया जाएगा। आप लोग कमेंट करके बताएं भारतीय मानक समय और ग्रीनविच माध्य समय में अंतर कितने देर का होता है, कितने घंटे का। 71 का जो भी राइट आंसर हो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। भारत का वह कौन सा स्थान है जहां बंगाल की खाड़ी अरब सागर तथा हिंद महासागर में मिलते हैं? तो यहाँ पे आपको टिक करना होगा ऑप्शन नंबर ए, कन्याकुमारी है वह। निम्न में से कौन सा भारतीय राज्य भूटान के साथ सीमा नहीं बांटता है? सी राइट आंसर हो जाएगा, बिहार नहीं बांटता है। असम, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश बांटता है। ध्यान रखें, कह रहे हैं ना कौन सा भारतीय राज्य है जो भूटान के साथ सीमा नहीं साझा करती है, तो वह कौन सा है? तो वह है बिहार। कौन से भारतीय राज्य की अधिकतम सीमा म्यांमार से स्पर्श करती है, यानी कि म्यांमार को छूती है? भारतीय राज्य जो अधिकतम सीमा, जिसका कि लंबाई जो सीमा का होता है ना, जो सबसे ज़्यादा लगता है, वह है अरुणाचल प्रदेश। ऑप्शन बी सही जवाब। भारत के निम्नलिखित राज्यों के समूहों में से कौन सा समूह पाकिस्तान से सीमा बनाता है? अगर आपको यहाँ ज़्यादा टाइम चाहिए तो आप वीडियो को रोकिए।
पंजाब, जम्मू कश्मीर, राजस्थान और गुजरात है। भारत के निम्नलिखित राज्यों के समूहों में से कह रहा है कौन सा समूह है जो पाकिस्तान से सीमा बनाता है ना, तो वह है पंजाब, जम्मू कश्मीर, राजस्थान और गुजरात। डूरंड लाइन किसके साथ भारत की सीमा निर्धारित करती है? डूरंड है ऑप्शन भारत और अफगानिस्तान के बीच में। ए डूरंड लाइन है किसके साथ? तो ध्यान रखिएगा अफगानिस्तान के साथ जो है ना डूरंड लाइन अपना सीमा साझा करती है। किसके द्वारा भारत श्रीलंका से अलग होती है? पाक जलडमरू के मध्य के द्वारा। किसके द्वारा भारत जो है श्रीलंका से अलग होती है? पाक जलडमरू मध्य के द्वारा। ध्यान रखें। भारत के किस प्रदेश की सीमाएं तीनों देश क्रमशः नेपाल, भूटान और चीन से मिलती है? तो वह है Sikkim. Option D right answer. Bharat के किस प्रदेश की सीमाएं हैं जो तीन देश के साथ नेपाल, भूटान और चीन से मिलती है? तो वह है सिक्किम, सिक्किम के साथ मिलती है। 78 का डी राइट आंसर है। तो फ्रेंड्स आज के इस क्लास में आपने चैप्टर नंबर फर्स्ट को देखा, 78 क्वेश्चन को आपने देखा। दो सवाल आप लोगों से पूछा गया है, राइट आंसर जरूर कमेंट करके आप बताएंगे। नेक्स्ट वाले क्लास में दोनों का राइट आंसर आपको बता दिया जाएगा।